जैसा की देख पार हैं आप आज हम आपको बताएंगे कभूतर कैसे मनाएं कि कहीं पकड़े ना जाएं और कहीं अगर हड़ भी जाते हैं तो कभूतर दो चाह दिन या दस दिन में कैसे चले आते हैं कभूतर तो आपको पहले तो यह काम करना पड़ेगा कि आपकी बाद इतन दाना डालते हैं वहां ना छोड़ें जहां च्छत पे जहां कभूतर उड़के बैठते हैं कम से कम वहां पे कभूतर को आपको एक दो घंटे अराम से छोड़ना चाहिए ताकि वह अच्छे से कभूतर अपना च्छत को आचान सके क्योंकि और सुबह के टाइम जो काफी दूप निकला हो तब क्योंकि अच्छी तरह वह अपने च्छत को पाचान सके और कभूतर जो जब भी उते हैं तो सिदा अपना च्छत के देखते हैं और यह नहीं देखते है की आहां हम दाना खाते हैं तो बुखे रहेंगे तो कबुतर को दाना सिर्फ नजर आता है वह जब उनका पेट भरा रहाता है तो अच्छाही से अपना च्छत को देखते हैं बखुब इधर उधर का सब अगल बगल का भी पहाँते हैं घर तो इसे उनको असानी होता है कहीं सब्सक्राइब जैसे का जन दिश्रोज देख्ञाना फ्रशोज जोड़ेते हैं जब धूप का फी भी इंसे बहुत कुछ नहीं मिल पाता है और ज्यादा ज्यादा आप लोग क्या खिलाते हैं दो तीन अनाज खेलाते हैं उसमें ज्यादा ज्यादा विटामिन छूट जाता है इसलिए आप थोड़ा घाम का भी इनको दिखाए और छटका भी सोग कराएं दोनों फायदा होगा कभूतर भी फिट रहेगा कि हम तो करते हैं भाइं हम को इसे फायदा मिलता है कभूतर जल्दी ही मान जाते हैं क्योंकि चार-पांँ दिन में पक्ड़े नहीं जाते हैं गाव में तो विश्बूटर doctor program कि क्योंकि सुख नहीं मानें तो मुष्की लरा ना कितना भी आप बिजड़े में बन करके रखें दो साल तीन साल छे मैने वो नहीं रपाते हैं और मैंने कहीं उनको चले जाते हैं कहीं और